हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? होप you guys आप सब बढ़िया होंगे। और दोस्तों आज है संडे, वक्त होता है हैशटैग AskEV का, जिसमें कि आपके पूछे गए ईवी से रिलेटेड सवालों के हम आंसर देते हैं। और आज कुछ नई धमाकेदार अपडेट्स भी हैं जो कि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर से देखें। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर से दबाएं। सो गाइस, सबसे पहले न्यूज की बात कर लेते हैं जो कि ola electric की तरफ से आ रही है। यहाँ पर मैंने कल एक पोस्ट डाला था जिसमें कि मैंने आपको बताया था कि ola S1 और ola s1 की जो battery का price है वो कितना है। यहाँ पर ola s1 की जो battery का price है वो sixty six thousand five hundred forty nine rupees है, जबकि ola s1 Pro की battery का price eighty seven thousand two hundred ninety eight rupees है। तो दोस्तों यहाँ पर जो battery का price है वो सेम ही है, क्योंकि एक साल पहले भी हमें पता चला था कि इसकी battery का price eighty seven thousand rupees कुछ के करीब है, क्योंकि battery का सारा मटेरियल हमें बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता है, जिसकी वजह से ये battery का कॉस्ट इतना ज्यादा पड़ रहा है। इसके अलावा जब ये battery इंडिया में मैन्युफैक्चर होने लग जाएंगी तो इसकी जो कॉस्ट है वो फिफ्टीन फोर्टीन थाउजेंड रुपीज के करीब आपको पर किलोवाट के हिसाब से पड़ेगा। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर ola के scooter पर काफी तगड़ा डिस्काउंट हमें देखने को मिल रहा है, जैसे कि ola s1 Pro पर यहाँ पर ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट चल रहा है अगर आप तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला एंड महाराष्ट्र से हैं। इसके अलावा अदर स्टेट्स में नाइन थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट देखने को आपको मिलेगा। नेक्स्ट अगर आप ola s1 का थ्री किलोवाट battery पैक वाला मॉडल लेते हैं, जो कि काफी लोग नहीं ले रहे हैं, तो आज लास्ट डेट है जिस पर कि थ्री थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट दिया जा रहा है। वहीं अगर आप ola s1 का टू किलोवाट वाला battery पैक वाला मॉडल लेते हैं तो आज लास्ट डेट है जिस पर कि टेन थाउजेंड रुपीज का ऑफ मिल रहा है। और अगर आपने ola care plan अभी तक नहीं लिया है तो उस पर भी फिफ्टी परसेंट का ऑफ चल रहा है, यानी कि उस ola केयर की जो प्लान की कीमत है वो सेवन थाउजेंड रुपीज के करीब है। तो यहाँ पर काफी ज्यादा इन्होंने price रखी हुई है सभी चीजों की। बाकी ola care plan अगर आपको लेना है नहीं लेना है, इसके ऊपर फुल डिटेल में वीडियो हमने किया हुआ है, तो वो वीडियो आप जरूर से चेकआउट करना, लिंक आपको ऊपर कार्ड में या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट न्यूज की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर ampere company ने अपने प्राइमस electric scooter को शोकेस किया था ऑटो एक्सपो में, उसकी price को अब रिवील कर दिया है कंपनी ने। यहाँ पर एक्स शोरूम price इसकी one lakh ten thousand rupees है, बाकी ऑन रोड price अलग अलग स्टेट में अलग अलग हो सकती है। नेक्स्ट न्यूज की बात कर लेते हैं, यहाँ पर ather कंपनी की तरफ से आ रही है। ather एनर्जी ने वैसे तो पूरे इंडिया में अपने काफी सारे चार्जिंग स्टेशन लगाए हुए हैं, यानी कि दिल्ली में अगर बात करूं तो दिल्ली में कम से कम भी तो दस से पंद्रह चार्जिंग स्टेशन आपको देखने को मिलते हैं। इसी तरीके से हर एक स्टेट में इनके काफी सारे चार्जिंग स्टेशन है। और अब कंपनी अपनी जो चार्जिंग स्टेशन का नेटवर्क है वो और भी ज्यादा इंक्रीज करने वाली है, यानी कि एंड ऑफ the year आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड चार्जिंग स्टेशन पूरे इंडिया में इनके देखने को मिलेंगे, जो कि काफी बड़ा अमाउंट हो जाता है चार्जिंग स्टेशन का। नेक्स्ट न्यूज निकल कर आ रही है पंजाब की तरफ से। यहाँ पर पंजाब गवर्नमेंट ने अपनी सब्सिडी को अनाउंस कर दिया है। यहाँ पर electric टू व्हीलर की सब्सिडी टेन थाउजेंड रुपीज आपको मैक्सिमम देखने को मिलेगी, थ्री व्हीलर की सब्सिडी यहाँ पर थर्टी थाउजेंड रुपीज मैक्सिमम आपको देखने को मिलेगी और फोर व्हीलर की यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड सब्सिडी आपको देखने को मिलेगी। तो जो भी लोग पंजाब से हैं उनको आप सब्सिडी का फायदा मिलने वाला है। आप कोई भी electric व्हीकल खरीदेंगे तो उस पर आपको सब्सिडी दी जाएगी। नाउ अब आ जाते हैं आपके पूछे गए ईवी से रिलेटेड सवालों पर। तो यहाँ पर सबसे पहले कमेंट ले लेते हैं। मुझे ola वालों ने battery बोला था price थर्टी के, S one and S one pro का झूठ बोला था। तो शायद से झूठ भी हो सकता है क्योंकि ola के जितने भी बंदे हैं यहाँ पर जो इनके एक्सपीरियंस सेंटर में बैठे हैं उनको सच में कुछ भी नहीं पता, कुछ को पूरी पूरी नॉलेज है और कुछ को सच में कुछ भी नहीं पता, क्योंकि कंपनी हर किसी को पूरी डिटेल नहीं देती। तो यहाँ पर थर्टी के तो price नहीं हो सकता ola scooter की battery का, इससे ज्यादा ही आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट कमेंट ले लेते हैं। यहाँ पर एम गोगिया बोलते हैं कि मैंने एक साल पहले एम्पियर मैग्नस एक्स ली थी, वो मुझे eighty two thousand rupees on road पड़ी थी और रेंज नाइन्टी टू हंड्रेड की मिल रही है ऑन ए सिंगल चार्ज। ये एम्पियर प्राइम एक्स बहुत कॉस्टली है, नॉट वैल्यू फॉर मनी। तो यहाँ पर अगर आप मैग्नस की बात करें तो मैग्नस काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि उसमें रेंज भी आप बता रहे हैं कि काफी अच्छी मिलती है। यहाँ पर नाइन्टी के प्लस ही सभी को मिल रही है। बाकी एम्पियर प्राइमस की जो price है वो इसलिए कॉस्टली है क्योंकि इसमें हमें एक सेंटर माउंटेड मोटर देखने को मिलती है और एलएफपी केमिस्ट्री battery का यूज किया गया है, जिसकी वजह से जो इसकी कॉस्ट है वो थोड़ी सी बढ़ गई है। बाकी मैग्नस को अगर आप प्राइमस से कंपेयर कर रहे हैं तो प्राइमस मैं कहूंगा कि आप लें, क्योंकि ये काफी अच्छा electric scooter है। नेक्स्ट कमेंट ले लेते हैं यहाँ पर, भाई मैंने गाड़ी अक्टूबर में ली थी दिवाली के टाइम, तो मुझे केयर प्लस लेना चाहिए या नहीं, ये मेरा सारा काम फ्री में हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अगर आपकी सिटी में 20 से 25 किलोमीटर के आसपास में ola का कोई भी सर्विस सेंटर है तो आपको ola care plus वाले जो भी फीचर है, घर पर आकर आपका scooter रिपेयर किया जाता था, वो सब चीजें आपको नहीं मिलने वाली, चाहे आपने scooter तीन महीने पहले लिया हो या फिर एक महीने पहले। जिसकी भी सिटी में सर्विस सेंटर है उनको घर पर अब सर्विस नहीं दी जा रही। ये इसका अलग से फोर नाइनटी नाइन प्लस जीएसटी ले रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि ola care plus प्लान इनको सेल करना है, जिसकी वजह से ये सब किया जा रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर बजाज चेतक की रेंज इंक्रीज हो गई है, जिसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, उस पर कमेंट आता है कब तक अपडेट आएगा। तो इसका जो अपडेट है वो वैसे तो मैं आपको बता दूंगा कि ये कब तक अपडेट आएगा। अभी मानकर चलो कि इसका जो अपडेट है वो एंड ऑफ फेब तक हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी तक इस scooter की जो रेंज इंक्रीज हुई है उसके लीक्स वगैरह ही आई हैं, बाकी ऑफिशियली कंफर्म नहीं हुआ है कंपनी की तरफ से। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट आता है, सर ola बुक कर दिया अट्ठाईस हजार में, बट ईएमआई करते टाइम पता चला मेरा डेबिट एक्सपायर हो गया चुका है, तो डाउन पेमेंट यूपीआई से सक्सेसफुल हो गया था, बाकी काम बचा है अब क्या होगा। तो बाकी काम अगर बचा है तो कोई टेंशन मत लो आप। नेक्स्ट कोई भी अगर आपके पास डेबिट या क्रेडिट कार्ड है तो दूसरे डेबिट कार्ड से भी आप इसकी पेमेंट कर सकते हैं। बाकी अगर आपको तब भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप इनके नियर कोई भी एक्सपीरियंस सेंटर जाओ, वहां पर आपका जो कोई भी प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, सर अभी चार महीने हुए हैं जीपीएस वर्क नहीं कर रहा है, कंप्लेंट रेज किया तो बोला कि टेक्नीशियन आएगा और चार्ज लेगा। तो हाँ, जैसे कि मैंने आपको बताया कि टेक्नीशियन आएगा ही वही चार्ज लेगा, फोर नाइनटी नाइन प्लस आपका जीएसटी देना पड़ेगा, क्योंकि ये अपना केयर प्लस प्लान सेल करना चाहते हैं। अगर आपने केयर प्लस प्लान नहीं लिया है तो उसको ले लो, ज्यादा बेनिफिट रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर सिंपल वन electric scooter के ऊपर कमेंट आता है, भाई गाड़ी कब तक मिलेगी। तो इसका तो सच में कोई भी नहीं जानता, कंपनी वाले भी नहीं बता सकते कि ये गाड़ी कब तक वो डिलीवरी करवाए। नेक्स्ट यहाँ पर सिंपल वन के ऊपर ये कमेंट आता है, most of the people who booked this have already bought Ola S one pro और other EVs, they are yet to cancel their booking. तो ऐसी बात नहीं है दोस्तों, यहाँ पर का, काफी लोग इस scooter की जो बुकिंग है वो कैंसिल नहीं कर रहे हैं और आप मानकर चलो कि इनकी अभी भी डिलीवरी का आता पता नहीं है, फिर भी इनके पास में एक लाख से ज्यादा की बुकिंग आ चुकी है।
पहले इनकी सिक्सटी थाउजेंड थी, बट अब एक लाख से ज़्यादा की बुकिंग इनको मिल चुकी है। तो जिनको भी रेंज ज़्यादा चाहिए, यानी कि ola S1 Pro में आपको हंड्रेड टू वन ट्वेंटी के आसपास में रेंज मिलती है, बट सिंपल वन में आपको इससे ज़्यादा रेंज देखने को मिलेगी। तो जिसको भी रेंज ज़्यादा चाहिए वो सिंपल वन electric scooter के लिए वेट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट ले लेते हैं। वैभव वी ने भेजा है, इन्होंने शायद मुझे लगता है कि पहले भी एक बार कमेंट किया था, कॉन्टैक्ट करें तेरह दिन से ज़्यादा हो गए हैं, नहीं आ रहा है, उससे पहले दस दिन बंद पड़ा रहा था, टोटल तेईस दिन हो गए हैं बंद पड़े, मेरा scooter पार्ट्स बेकार हैं, पैसे बर्बाद हो गया। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम भी है ola scooter से और काफ़ी लोग इससे खुश भी हैं क्योंकि काफ़ी लोगों की मनी सेव हो रही है। बट अब तो काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम होने वाली है क्योंकि जिन्होंने भी ये scooter बाय किया था अब घर पर आपको सर्विस नहीं मिलेगी, Service Plan के लिए आपको अलग से पेमेंट करनी पड़ेगी, इनकी जो वारंटी है उसके लिए अलग से पे करना पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों के लिए आपको अलग अलग पे करना पड़ेगा। यहाँ पर एक और कमेंट आता है, थोड़ा सा बड़ा कमेंट है। तो ओवरऑल यहाँ पर जो उन्होंने लिखा है कि ये अपनी फेक प्रॉमिस करते हैं, थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर Service Plan ले रहे हैं, टू इयर्स का एक्सटेंडेड वारंटी एट थाउजेंड रुपीज़ का है, वरना तो आपको विजिटिंग चार्ज देना पड़ेगा। पहले बोला मेंटेनेंस फ्री होगी, अब कोई भी इशू या प्रोडक्ट वारंटी में भी होम विजिट पर पिकअप का चार्ज देना पड़ रहा है। सॉफ्टवेयर में बग कंपनी डालती है, लो क्वालिटी ब्रेक पैड्स और डाल रखे हैं, कस्टमर से हैवी अमाउंट ले लो, इससे अच्छा तो चाइनीज कंपनी है, कम से कम पूरे इंडिया में सर्विस तो देती है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि इस टाइम पर ola का जो कस्टमर है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया है क्योंकि ola ने काफ़ी सारे बड़े बड़े वादे किए थे अपने इवेंट में जो कि अभी तक कंप्लीट नहीं हुए हैं, यानी कि अभी तक उनके जो कंप्लीट फीचर हैं वो हमें देखने को नहीं मिले हैं। आगे एम एस फोर कब तक आएगा इसका भी कुछ अभी पता नहीं है। बाकी अब जो कंपनी कर रही है वो सच में बहुत ही ज़्यादा गलत कर रही है क्योंकि कंपनी ने सबसे पहले बोला था कि आपके घर पर सर्विस दी जाएगी, जो कि अब कंपनी बंद कर रही है। नेक्स्ट scooter की जो वारंटी थी वो तीन साल की रखी थी, बट उसके लिए भी आपको अलग से पे करना पड़ेगा, यानी कि पांच साल की आपको एक्सटेंडेड वारंटी करवानी पड़ेगी, इसके लिए आपको आठ हजार रुपये अलग से पे करना पड़ेगा। और अगर आपको होम सर्विस चाहिए तो इसके लिए भी आपको अलग से पे करना पड़ेगा, यानी कि आपको थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ साल का देना पड़ेगा अभी के लिए। बाकी ये जो Service Plan की कीमत है वो बाद में बढ़ जाएगी, यानी कि आप सेवन थाउजेंड रुपीज़ के करीब इसकी कीमत मानकर चलो जो कि बढ़ने वाली है। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर ola कस्टमर काफ़ी ज़्यादा इस टाइम पर परेशान हो चुका है क्योंकि इसमें छोटी मोटी छोटी मोटी प्रॉब्लम आती रहती है जिसके लिए आपको इनके सर्विस सेंटर बार बार जाना पड़ेगा। बाकी दोस्तों अगर आपने इसकी एक्सटेंडेड वारंटी ले रखी है और आपने Service Plan भी ले लिया है, इसके अलावा भी ऐसे काफ़ी सारे पार्ट्स हैं जो कि आपको पे करना ही पड़ेगा, ना तो वो वारंटी में आएंगे, ना आपके इंश्योरेंस में आएंगे, ना ही आपकी Service Plan में आएंगे। तो इसके अलावा भी काफ़ी सारे ऐसे पार्ट्स हैं जिसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। तो हालांकि इसके ऊपर मैं फुल डिटेल में वीडियो जरूर से लेकर आऊंगा, अगर आप कहेंगे तो कमेंट करके जरूर से बताना। तो ये था दोस्तों आपके सभी कमेंट्स जिनका मैंने आंसर दे दिया है। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.